तंतरिक गंतों में कई ऐसे प्रियोगों के बारे में बताया गया है जिनकी मदद से असंभव कारे को भी संभव बनाया जा सकता है इन प्रियोगों में विशेश, पोदे, पूजा, समागरी, फल तथा अन्य चीजों का प्योग होता है तंतर के अनुसार नेमू तथा लोंगे टोने टोट के द्वारा जीवन की कई समस्यां को एक ही जटके में खतम भी किया जा सकता है यदि घर में किसी बच्चे या बड़े विक्ती को बुरी नजर लग जाए तो उसके सर से पैर तक साथ बार नेमू वार लें इसके बाद इस नेमू के चार तुकड़े करके किसी सुनसान इस्थान या किसी चुराहे पर फैंक दे ध्यान रखें नेमू के तुकड़े फैंकने के बाद पीछे मुड़ कर ना देखें और सीधे घर आ जाएं नजर तुरंत ही दूर हो जाएगी यदि किसी व्यक्ति का व्यापार ठीक से नहीं चल रहा तो उसे शनीवार के दिन नेमू का तांतरी कुपाय करना चाहिए इस उपाय के अनुसार एक नेमू को दुकान की चारों दिवारों से इसपर्श कराएं इसके बाद नेमू को चार तुकड़ों में अच्छे से काट लें और चुरहय पर जाकर चारों दिवारों में नेमू का एक एक तुकड़ा फैंक दे इससे दुकान व्यापार इस ताल के नेगटिव एनरजी नश्ट हो जाएगी घर की नकरात्मक उर्जा को दूर करने के लिए घर में नेमू का पेड़ लगाएं नेमू के पेड़ से आसपास का वातावन सकरात्मक उर्जा से भरपूर होता है इसके साथ ही नेमू का पेड़ घर में लगाने से घर का वास्तो दोश भी दूर होता है प्रचलित मान जाता है कि अनुसार अगर सुईल लगा नीमू किसी बिमार के सिर्फ पे साथ बार वार कर उसे चुराये पर रख देना चाहिए ऐसी स्थिती में एक साबूत निमू के उपर काली श्याई से 307 लिख दें और उस व्यक्ति के उपर उल्टी तरव से साथ बार उतारें इसके बश्चात उसी निमू को चार भागों में इस प्रकार काटे की में नीचे से जुड़े रहें फिर उसी निमू को घर से भार किसी निर्जन इस्थान पर फैंक दें इस उपाय को करने से पीड़ व्यक्ति 24 घंटों के अंदर ही सुष्थ हो जाएगा अगर आपको कड़ी मेहनत के बाद भी बार बार असफलता मिलती है तो नीमू का एक छोटा सा उपाय आपके सारे काम बना देगा इसके लिए आप एक नीमू और चार लोंग लेकर किसी निकट के हनुमान मंदिर में जाएं वहाँ हनुमान जी की प्रतिमा के सामने बैटकर नीमू के उपर चार लोंग लगा दें इसके बाद हनुमान चालेसा का पार्ट करें पार्ट करने के बाद हनुमान जी से सफलता दिलवाने की प्रातना करें और इस नीमू को जेम में लेकर आएं आपको निचिती सफलता मिलेगी ध्यान रखने जरूरी बाते हैं जब भी टोटका करने के बाद निमू फैंके तो पीछे मुड़कर कभी न देखें सीधे अपने घर की तरफ आ जाएं कभी कभी रोड पर निमू मिडची पड़ी हुई दिख जाती है